एक सोलजर और एक प्रेगनन लड़की एक दूसरे के दोस्ट बनते हैं उस लड़की का पती उसे छोड़ कर चला गया था अगर इस तरीके से घर पर जाती है तो उसके फादर उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे यह सोलजर फिर उसका हजबन होने का नाटक करता है और उसके स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारे में गारेक्टर पॉल को वर से वापस आथा हो देख सकता है चार साल पहले अपनी डूटी जॉइन करने से पहले उसने शादी के थी उसकी वाइफ का नाम्दा बैटी उसे लग रहा था कि उसकी वाइफ उसे पिक तो इस वज़े से वो कभी भी पढ़ती नहीं थी ये बात सुनकर बॉल को बुरा लगता है पर इसे उसने एक्सेप्ट कर लिया बेटी खुद को इंप्रूव करने के लिए आजकल सेल्फ हेल्फ बुक पढ़ रही थी उसने कहा कि मैंने तुम्हारे जॉब के बारे में अल्रेडी बात कर लिया है तुम चॉकलेट बेश सकते हो पॉल कहता है कि अब मुझे चॉकलेट सेल नहीं करने अपनी न्यू लाइफ उसने अलग तरीके से इमेजिन किये थी इस सारी चीज़े वो अपने लेटर में लिखता था बेटी ने कुछ भी पढ़ा नहीं था तो इस बात से उसे बहुत की अफसेट लग रहा था वो चॉकलेट बेशने से मना करता है तो बेटी उससे अफसेट हो गए पर पॉल उसे मना लेता है इसके बाद इस दोनों इंटिमेट हो गए अगली दिन वो चॉकलेट सेल करने के लिए निकल पड़ा ट्रेन में एक बहुती ब्यूटिफुल सी लेटकी सो मिलता है इसका नाम था विक्टोरिया विक्टोरिया को अपना बैक रखने में ज़रा प्रॉल्म हो रहा था तो उसे हेल्प करने लग गया और बैक नीचे गिर जाता है इसमें विक्टोरिया और उसके फादर की फोटो थी तो विक्टोरिया बहुती डर गए वो कहती है मेरे फादर मुझे मार डालेंगे पॉल गहता है कि इसके बारे में ज़रा वरी मत करो सब कुछ ठीक हो जाएगा ट्रेन का ब्रेक लगा और ये दोने एक दूसरे पर गिर गया पॉल उसे उठने में मदद करता है और विक्टोरिया ने उसी पर उल्टी कर दी ये पॉल का अर्मी का उनिफर्म था तो जाकर इसे उस साफ करने लगता है टीसे ने पॉल का टिकेट चेक किया तो पॉल को जहाँ पर जाना था उसके पीछले स्टेशन का टिकेट है विक्टोरिया के पॉल पर उल्टी करने की वज़े से सब लोग को उसकी बास आ रही थी वो वापस आता है तब तक विक्टोरिया सो चुकी थी पॉल ने भी सोने की कुशिश की पर उसे वार के बहुत ही बुरे सपने आते है उसके आख खुली तो स्टेशन आ गया था और विक्टोरिया चली गई थी वो जल्दी से भाग कर एक बस में चड़ जाता है इस बस में विक्टोरिया थी उसे सौरी कहती है पॉल ने कहा कि इसके बारे में ज़्यादा वरी मत करो विक्टोरिया ने पॉल से बुच्छा कि तुम कहा पर जा रहे हो पॉल अपनी डेस्टीनेशन बताता है तो विक्टोरिया ने कहा कि वहाँ पर तो ट्रेंज आती है तो यह बस में चड़ने की कोई जरूरत नहीं थी पॉल ने कहा कि मेरे तिकिट में कुछ गड़बड हो गई थी विक्टोरिया रियलाइस करती है कि जब पॉल उसे हेल्प कर रहा था तो उनके तिकिट भी इंडरचेंज हो गए थे उसे पॉल के लिए बहुत ही बुरा लगता है बस में अचानक से कुछ लोग विक्टोरिया को तंग करने लगता है पॉल उन्हें विक्टोरिया को अकेला छोड़ने के लिए पर वो लोग मानते ने उल्टा पॉल पर ही हमला करते है तो पॉल ने उन्हें बहुत मारा ये सब बस ड्रावर को अच्छा नहीं लगता तो सब को बहार निकाल देती है आगे का सफर पॉल चलते चलते ही तई करने लग गया थोड़ी देर के बाद रोड पर विक्टोरिया उसे रोती हुई मिली वो बुचता है कि तुम यहाँ पर क्यो रूख के विक्टोरिया कहती कि मेरा गाव यहाँ पर पास ही है मेरे फादर मुझे अब मार डालेंगे पॉल कहता है कि ऐसा हुआ क्या है विक्टोरिया कहती कि जब मैं कॉलेज में थी तो कॉलेज के प्रोफेसर से मुझे प्यार हो कहा था उन दोनोंने शादी की और जब उसे पता चला कि विक्टोरिया प्रिगनेंट है उसके बाद वो प्रोफेसर डर कर भाग जाता है उसे मैरिड लाइफ में बंदा हुआ नहीं रहना था पॉल कहता है कि तुम जादा अपसेट मत हो एक नई लाइफ इस दुनिया में आने वाला है इस बात को लेकर तुम्हें खुश होना चाहिए पॉल को एक आइड आया वो विक्टोरिया से कहता है कि अगर तुमारा हस्बन एक दिन के लिए तुमारे घर पर आया इसके बाद अगली दिन वो अचानक से भाग जाए तो तुम्हारे फादर तुम्हें ब्लेम नहीं करेंगे एक दिन के लिए में तुम्हारा हस्बन बनने का नाटक कर सकता हो विक्टोरिया को इस हेल्प की जरुवत थी तो वो भी मान जाती है उसने कहा कि वार में फाइट करना तो बहुत ही टफ होगा पॉल कहता है कि जब भी मैं डर जाता था तो मेरी फ्यूचर की लाइफ को याद करता था उसका ड्रीम था कि उसके छोटे चोटे बच्चे हो एक डॉक हो और एक छोटे सा घर उसकी फैमिली उसके लिए सब कुछ थी ये जैसे ही विक्टोरिया के घर के पास बोच है तो अचानक से इन पर कोई गोली चला देता है ये और कोई नहीं था तो विक्टोरिया के फादर थे जिनका नामें अलबर्टो अलबर्टो ने विक्टोरिया से बुचा कि ये है कौन वो जब पॉल को अपना हजबन बताती है तो इस बात से अलबर्टो बहुत ही जादा गुसा हो गया था अलबर्टो पुराने खैलात के थे बुचाते थे जिस घर में उनकी मर्जी हो उसी घर में उनकी बेटी जाएगी उन्हें अपना दामाद मैक्सिकन चाहिए था और वो पॉल को इस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर सकते विक्टोरिया खुद को डिफेंड करने की कोशिश करते है पर उसने अलबर्टो का ट्रस्ट खोया था वो पॉल से बुशते हैं कि तुम करते क्या हो पॉल ने कहा कि मैं चॉकलेट सेल करता हूँ इस बात से हो और भी जादा डिस्टब हो गए था चॉकलेट की बात सुनकर अलबर्टो के फादर डॉन पेट्रो फटाक से आगे-ागे उन्हें वो बहुत ही अच्छे लगते थे पॉल को तुरंद एक्सेप्ट कर लेते हैं विक्टोरिया अपने मदर से यह थे हैं फादर समझ क्यों नहीं पाते हैं मेरे लाइफ की डिसीजन मेरे खुद क्यों होने चाहिए मदर बुश थे कि क्या तुम सचमुश में उससे बहुत प्यार करती हो विक्टोरिया हा कहती है मदर ने कहा तो फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा थोड़ा भी वरी मत करो डिनर करते हैं वग मदर बुश थे कि तुम दोनों मिले कैसे थे इनकी स्टोरिय में बहुत सारे डिफरेंसेस थे पर कुछ ना कुछ करकर अपनी स्टोरियों बताई देते है अलबर्टो ने पॉल के पैरेंट्स के बारे में पूछता तो पॉल कहता है कि मैं अनात हूं अलबर्टो के बात अच्छे नहीं लगती उसे लगता था कि आदमी को अपने ancestor के बारे में पता होना चाहिए पॉल चॉक्रेट सेल करता है इस बात को लेकर उसने उसकी insult कर दी पॉल डिनर से उटकर बाहर आगया तो Victoria भी उसकी पीछे पीछ आई पॉल कहता है कि तुम्हारे पास एक बहुती केरिंग फैमिली है इस फैमिली के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ Victoria कहता है कि फादर को तुमसे इस तरीके से बात नहीं करने चाहिए थी पॉल कहता है कि अगर उनके जगा पर मैं होता तो शायद यहीं करता Victoria ने कहा कि तुम ऐसे नहीं हो इसके बाद रात में आकर मदर इनका बेड़ ठेड़ी करकर देती है उसने कहा कि यह बेड़ पूछतों से हमारे खांदान में है यह पहले Victoria के मदर और फादर का था और अब यह इनका हो गया मदर कहकर जाती है तुम्हारे फादर भी तुम दोनों का एकसेप्ट कर लेंगे सिर्फ जरा वक्त लगेगा रात में मदर ने अलबर्टो को समझाने की कुशिश किये उसने कहा जाओ जाकर उनसे बात करकर आओ इस तरीके से उनसे अपसेट रहना ये बात अच्छी नहीं है Victoria ने पॉल से पूछा क्या तुम्हें चॉकलेट सेल करना अच्छा लगता है पॉल ने कहा कि इस ट्रीपर में जरा सोचने के लिए आया था वो एक अच्छा जॉब चाहता था और लाइफ में अगे क्या करना है इस सब के बारे में वो सोचने वाला था Victoria ने कहा कि तुम जो चाहते हो वो कर सकते हो पॉल ने कहा कि तुम मैरिट नहीं हो तुम समझ नहीं सकते Victoria इस बात से अफसेट होगे तो पॉल इसके लिए उसे sorry कहता है पॉल Victoria से कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा Victoria ने कहा कि मैं already pregnant हूँ इसके बाद मुझसे शादी कोई भी नहीं करेगा पॉल कहता है कि अगर मैं किसे से प्यार करता हूँ तो मुझे इन सब चीजों से कोई भी फरक नहीं पड़ता पॉल नीचे सो रहा था पर अलबर्टो इने देखने के लिए आ गया तो जल्दी से वो उपर आ जाता है उन्होंने नोटिस किया कि पॉल का बेट नीचे गिरा था इनके रूम के डोर पर लॉक नहीं था तो पॉल कहता है सेफटी के लिए मुझे आज रात उपर ही सोना चाहिए विक्टोरिया भी इस बात के लिए मान जाती है ये दोनों करीब आने लग गये थे पर पॉल ने खुद को रोक लिया बीच रात में इनके फार्म से बेल्स बजने लगे आज बहुत ही थंडी थी और उस वज़े से उनकी ग्रेप्स में फ्रोस्ट बाइट लग रहा था इसके लिए ओ आग लगा थे और उसकी हीट ग्रेप्स को दे रहे थे पॉल अलबर्टो से कहता है कि मैं इसके लिए हेल्प करना चाहता हूँ वो गुस्साओकर कहते है कि ये सब सिखाने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है विक्टोरिया को या आता था तो ये पॉल को सिखा देती है ये प्लांट्स को हिट देने का एक बहुत ही ब्यूटिफल सा वे था ये सब करते हैं पॉल और विक्टोरिया एक दूसरे के करीब आने लग गये थे सुबह होते ही किसी को पता चलने से पहले पॉल यहाँ से जाने लग जाता है जाते जाते उसे डॉन पेड्रो ने देख लिया वो गहते कि मेरे साथ चलो पॉल के चॉकलेट सुने बहुत ही पसन आये थे उन्होंने कहा कि आज हर्वेस्टिंग का डे है तो मैं आज की दिन रुख जाना चाहिए पॉल इसके लिए मना करता है तो डॉन पेड्रो ने कहा कि अलबर्टो ठीक कहरा था उसने मुझे बोला था कि तुम विक्टोरिया को छोड़ कर भाग जाओगे पॉल ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो डॉन पेड्रो कहता है कि आज के दिन के लिए रुख जा अगर तुम नहीं रुख है तो अलबर्टो विक्टोरिया को बहुत डाटेगा विक्टोरिया को पॉल को रुखता हुआ देखकर बहुत ही अच्छा लगा था अलबर्टो पुछता है कि क्या तुमें चॉकलेट नहीं सेल करने है पॉल कहता है कि फैमिली फर्स्ट आती है हर्वेस्ट में हेल्प करने के लिए विक्टोरिया का ब्रेदर भी यहाँ पर आ गया था सब उसे देखकर बहुत ही खुश थे वो पॉल से मिलता है उसने अमना नाम कुछ अलग बता है सिटी में उसने अमेरिकन नाम रख लिया था यह बात अलबर्टो को अच्छी नहीं लगती और इसके बाद ग्रेप को काटना स्टार्ट होता है और विक्टोरिया ने पॉल को सिखा दिया उसने भी हर एक वर्गर की तरह बहुत सारे क्रेप्स निकाले थे ग्रेप्स निकालने के बाद यह वाइन भी थे है सब लोग बहुत ही खुश थे डॉन बेट्रो ने पॉल से का तुम्हें एक बहुत ही अच्छी आद्मी हो अलबर्टो तुम्हें एक्सेप्ट कर लेगा इसके बाद इनका ग्रेप पर चलने का एक रिचुल था यह सिरु मैरिड कबल कर सकते थे तो विक्टोरिया पॉल को लेकर जाती है सब ने मिलकर डांस किया पॉल और विक्टोरिया इन सब रस्मों में बहुत ही करीब आ गया एक दूसरे को किस करने लग जाते है पर पॉल ने खुद को रोक लिया वो कहता है कि मैं तुम्हारे साथ यह सब नहीं कर सकता मेरी उल्डेडी शादी हो चुकी है विक्टोरिया को बहुत बुरा लगा नेक सिन्मम देखते हैं कि विक्टोरिया का प्रतर अलबर्टो का एक नई बिजनेस प्लान के बारे में बता रहा था पॉल को भी आइडिया अच्छा लगता है तो अलबर्टो उस पर गुस्सा हो क्या विक्टोरिया सब देखकर गए थी कि आप कुसी इस तरीकी से ट्रीट नहीं करना चाहिए अलबर्टो कहता है कि यहाँ पर सब कुछ गड़बर चल रही है रात में तुम दोनों साथ मेरी सोते तुम्हारे बैक में बहुत सारी कपड़े थे जैसे तुम यहाँ पर रहने के लिए आई हो पॉल अलबर्टो से कहता है कि सच यह है कि विक्टोरिया आप सब से बहुत ही प्यार करती है वो सिर्फ आप के लिए वापस आए वो अरना वो सिटे में रह सकती थी इसके बाद पॉल यहाँ से जाने लाग गया पर उसके उनिफर्म खराब था तो एक लड़की उसे भीगो देती है विक्टोरिया को काम करते करते ज़रा तकलिफ हो रही थे तो पॉल उसे हेल्प करने लाग गया विक्टोरिया ने कहा कि अब तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए तुम हमेशा के लिए मुझे यहाँ पर हेल्प नहीं कर सकते है वो भाग कर आगे चली गई तो पॉल भी उसका पीछा करता है अलबर्टो ने यह देखकर पॉल से बात कि वो कहता है तुमने मेरी बेटी से शादी की इसका मतले भी यह नहीं कि सब कुछ तुमारा हो जाएगा पॉल कहता है कि आप ऐसे क्यों हो कि आपने बेटी को आप देख नहीं सकते है वो कितनी अमेजिंग है, कितनी ब्यूटिफूल है जिस तरीके सो आपसे प्यार करती है उस तरीके का प्यार पाने के लिए मैं अपनी खुद की लाइफ भी दे सकता हूँ उससे प्यार करना बहुत ही आसान है यह सब विक्टोरिया सुन रही थी इसके बाद पॉल यहां से जाने लग गया पर डॉन पेट्रो फिर से उससे रोक लेते है उन्होंने कहा कि चलो तुमें एक विस्की पिलाता हूँ वो समझ गई थे कि विक्टोरिया और पॉल में जगड़ा हुआ है उन्होंने कहा कि आदमी और और औरत बहुत ही अलग अलग होते है लड़कियों को सिर्फ दिल की लाइंग वेच अच्छी लगती है उन्होंने बैंड बजाने वाले लोगों को भुला लिया उन्होंने पॉल से कहा कि इन सब लोगों को लेकर जाकर विक्टोरिया के खिटकी के बाहर गाना काओ पॉल फिर ऐसा ही करता है अगर विक्टोरिया ने अपने रूम का लाइट ओन कर दिया इसका मतलब है उसने पॉल को माफ कर दिया पॉल ने बहुत अच्छा गया पर फिर भी विक्टोरिया अपना light on नहीं करती है पॉल disappointed होकर वहाँ से निकल जाता है पर विक्टोरिया ने last moment पर अपने room का light जलाया था पर पॉल को इसके बारे में पता ही नहीं अगली दिन पॉल की train ज़रा late थी और city में एक बहुत अच्छा celebration था तो सब लोग वहाँ पर पहुच गए थे इस celebration में इनकी wine को अपरू किया जाता है wine लेकर विक्टोरिया पॉल के पास आई कहती है क्यों न हमें एक toast करें अगर इसे हलाद ना होते तो क्या होता इन दोनों को एक दुसरे से दूर जाना बुरा लग रहा था तब इनके बास अलबर्डो प्रीस्ट को लेकर पहुच जाता है पॉल ने कल राद विक्टोरिया के रहे गाना कया तो ये सब सुनने के बाद उन्होंने रियलाइस कया था कि पॉल एक्च्वल में विक्टोरिया से प्यार करता है वो फ्रीज से गय देगा है कि विक्टोरिया की शादी आज ही होगी पॉल ने जाने से पेले विक्टोरिया को एक gift दिया वो गयता है कि मेरी तरब से तुम्हारे बेवी को एक gold medal विक्टोरिया ने कहा कि अब मुझे सब कुछ सच बताना पड़ेगा अलबर्डो को सब कुछ पता चलने के बाद वो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया था और पॉल वहाँ से चला जाता है गर जाते हो गाड़ी में पॉल सो गया उसे एक सबना आता है हमेशा उसका सबना वार के बारे में होता था इसमें बहुती ज़्यादा डिस्टब होकर वो नीन से जग जाता था पर आज उसे एक अलग सबनाया इस सबने में उसकी शादी विक्टुरिया से हो गई है उनका एक बेटा भी था और सब लोग बहुत खुश थे पॉल जब सिटी में अपने घर बर वापस आया तो उसकी वाई बेटी किसी और के साथ थे वो कहती कि मैंने बहुत सोच जा है हम दोनों में खुश भी कौमन नहीं है हमारी मैरेज कभी भी वक नहीं करती बेटी ने उसे शादी का अनलमेंट का एक डॉक्युमेंट दिया इसे साइन करने से उनका डिवास हो जाएगा उसे सौरी कहती है पर पॉल को बहुत अच्छा लगा वो बिना किसी टेंशन के विक्टोरिया के पास आ सकता था वो आकर डारेक्ली अलबर्टो से मिला उन्हें वो सौरी कहता है उसने कहा कि वोर से जाने से पहले मेरी शादी हुई थी वो सिर्फ एक मजाग था मैं विक्टोरिया से बहुत प्यार करता हूँ मैं उससे शादी करना चाहता हूँ अलबर्टो एबात सुनकर बहुत ही जादा गुसा हो गया और पॉल को मारने लग जाते है उन्होंने कहा कि वो बेबी भी तुम्हारा नहीं है पॉल ने कहा कि मैं विक्टोरिया से शादी करूँगा और फिर वो मेरा हो जाएगा अलबर्टो उससे में पॉल पर एक लैंटन फेकते है पर इस वज़े से उनके विन्यार्ड में आग लग गई इस आग को उन्होंने बुझाने की कुशिश की पर इस बहुती जादा फास्ट फैल जाती है इस आग में विक्टोरिया का ब्रदर फस्ट गया था पॉल अपनी जान की बाजी लगा कर उसे बचा लेता है सब कुछ बरवात हो गया था अलबर्टो रोने लग जाते है विक्टोरिया ने उन्हें सहारा दिया अलबर्टो कहते है कि प्लीज मुझे माफ कर देना उन्हें अपनी गल्ती का रियलाजेशन हो चुका था डॉन पेट्रो ने कहा कि हम फिर से अब फार्मिंग नहीं कर सकते है सब कुछ बरवाद हो चुका है हमारे पास सीड़ी भी नहीं है पॉल एक आर्मी ओफिसर है और इस तरीके से हो हार नहीं मानता पूरे फार्म में उसने देखा तो नीचे तक आग नहीं पोची थी अभी भी ग्रेप्स के रूट्स लगी हुए थे यह लाकर वो अलबर्डो को दिखाता है और अलबर्डो ने कहा कि यहाँ बर हम फार्मिंग कर सकते हैं सब लोग यह देखकर बहुत खुछ थे उन्होंने पॉल से कहा कि अब तुम हमारे फैमिली का हिस्सा हो पॉल विक्टोर्या के पास है अपने चॉकलेट्स में से एक रही निकाल कर उसे पहना देता है यह दोनों साथ में थे और सब लोग इनके लिए चेयर करते है इसे के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पिनेशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर देजएगा मैं बहुत सारी मुवी लेकर आते रहे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजए और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तक दे के लिए थैंक्यू और आब अबने आपका खैल रखिया